हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। बच्चों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे SCERT के द्वारा शुरू किए गए पठन अभियान के तहत Maths की worksheet नंबर 13, जो कि कक्षा छठी, सातवीं और आठवीं के लिए है और आज की डेट है बच्चों 1 फरवरी 2022। आप यहाँ अपना नाम लिखेंगे और यहाँ आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे। और आज की worksheet का शीर्षक है सांप सीढ़ी का खेल। तो चलिए इस worksheet को हम शुरू करते हैं। आओ खेलें सांप सीढ़ी, लेकर आओ अपनी मूड़ी, इस खेल का मजा लें और करें कुछ लिखा पढ़ी। गोटी कभी ऊपर कभी नीचे, पासा फेंको आंखें मीचे, कभी छः आए कभी कट जाए, देखो कौन आखिर तक पहुँचे। तो बच्चों, लूडो और सांप सीढ़ी का गेम ऐसा है जो आपने ज़रूर अपने घर पे खेला होगा। कुछ ऐसा होता है सांप सीढ़ी का खेल जिसमें देखो कई, कई सारी सीढ़ियाँ बनी होती हैं और कई सारे ऐसे सांप भी होते हैं। तो खेल का तरीका तो आपको पता ही होगा। अब इसके लिए आपको क्या-क्या चाहिए, यानी आवश्यक सामग्री है एक पासा, अलग-अलग रंगों की गोटियाँ चाहिए और इससे हम अपना खेल शुरू कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, देखो पहले प्रश्न में कह रखा है कि अपने परिवार के सदस्यों के साथ यह खेल खेलें और लिखें। आप यहाँ पे लिखेंगे खिलाड़ियों का नाम, जैसे आप अपना नाम लिखेंगे, मम्मी का नाम, पापा का नाम, भाई या बहन का नाम, जितने लोग भी खेल रहे हैं आप उन सबका नाम लिख सकते हैं। और वो आपके कौन है, मम्मी है, पापा है, भाई है, बहन है, फ्रेंड है, जो भी है आप उनका, उनसे जो संबंध है आपका वो यहाँ लिखेंगे और उनकी उम्र कितनी है, ठीक है, यानी कितने साल के हैं वो यहाँ पे लिखेंगे। तो इस तरीके से आप एक लिस्ट बनाएंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, दूसरे प्रश्न में कह रखा है कि रीमा, नीरा और रूपा ने भी ये खेल खेलना शुरू किया। आइए पता लगाएं कि कौन सा खिलाड़ी सबसे आगे है। तो देखिए यहाँ पे खिलाड़ी कौन-कौन से हैं, रीमा, नीरा और रूपा। रीमा की चाल जब उसने पासा फेंका तो सबसे पहले आया छः, उसके बाद दो, चार, एक, तीन, छः, ठीक है। नीरा के पास तीन, पाँच, एक, चार, छः, छः, ये पासे में अंक आए हैं और रूपा के अंक आए हैं चार, पाँच, चार, छः, छः, पाँच। अब हमें करना क्या है कि इन सभी को जोड़ना है और जोड़ने पे यहाँ पे लिख देना है, ठीक है बच्चों। अब कैसे करेंगे, सबसे पहले वो देखते हैं। देखिए सबसे पहले छः था तो हमने यहाँ पे लिखा छः, उसके बाद है दो, तो दो के लिए आप क्या लिखेंगे, बीच में लिखेंगे दो, ठीक है? उसके बाद लिखेंगे चार, उसके बाद लिखेंगे एक, फिर लिखेंगे तीन और फिर लिखेंगे छः। अब इन सबको हम जोड़ देते हैं। छः जमा में दो आ जाएगा आठ आठ जमा में चार आ जाएगा बारह और एक तेरह। तेरह और तीन जोड़ेंगे तो सोलह और सोलह और छः जोड़ेंगे तो आ जाएगा बाईस। यानी अंकों में जो अंक आया है वो है बाईस और शब्दों में आप लिखेंगे बाईस। ठीक है? अगले में है तीन, फिर है पाँच, उसके बाद है एक, उसके बाद चार, फिर छः और फिर छः। इन्हें भी जोड़ लेते हैं। तीन जमा में पाँच आ जाएगा आठ आठ में एक जोड़ेंगे तो आ जाएगा नौ नौ में चार जोड़ेंगे तो आ जाएगा तेरह तेरह में छः जोड़ेंगे तो आ जाएगा उन्नीस और उन्नीस में अगर हम छः जोड़ते हैं तो आ जाएगा पच्चीस। ठीक है? अब यहाँ पे आप लिखेंगे पच्चीस। तो इस तरीके से यहाँ पे आ गए पच्चीस नंबर। अगला देखते हैं हम, यहाँ पे है पहले चार, फिर है पाँच, उसके बाद फिर से है चार, इसके बाद है छः, फिर है छः और उसके बाद है पाँच। अब इनको जोड़ लेते हैं। चार जमा में पाँच आ जाएगा नौ नौ जमा में चार आ जाएगा तेरह तेरह में छः जोड़ेंगे तो आ जाएगा उन्नीस उन्नीस में अगर हम छः जोड़ते हैं तो आ जाएगा पच्चीस और पच्चीस में पाँच जोड़ने पे आ जाएगा बच्चों तीस। अब यहाँ पे शब्दों में आपको लिखना है तो इधर आप लिखेंगे तीस, ठीक है? तो इस तरीके से आप दूसरे प्रश्न को भी हल कर लेंगे। अब आते हैं हम तीसरे प्रश्न की तरफ। तीसरे प्रश्न में हमसे कहा हुआ है कि अगर रूपा खेलते हुए चौदह अंक पर हो और उसकी अगली चाल छः हो तो वो कहाँ पहुँचेगी? तो बच्चों पहले है वो चौदह पे, उसके छः और आ गए तो अब वो कहाँ पहुँच जाएगी? अब वो पहुँच जाएगी बीस पर, ठीक है? तो ये थी आज की हमारी Maths की worksheet जो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग थी एंड आई होप आप सभी को बहुत ही अच्छे से समझ में आई होगी। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो उसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.